हैदराबाद में हाहाकार मचा है और तेलंगाना पानी पानी हो चुका है लहरों का ये शोर किसी के मन में भी खौफ पैदा कर सकता है पानी की ये तेज धारा किसी को भी डरा सकती है मौनसून ने देश के कई राजियों में जोरदार दस्तकती है बारिश के बाद कई जगे बाड जैसे हलात हैं जिसने प्रशाशन के दावो की पोल खोल कर रगती है आईए आपको एक वीडियो दिखाते हैं जो शोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है ये तस्वीरे तेलंगाना से सामनी आई हैं जहां सहलाब में एक बाइक सवार फस गया जहां जोखिम में डाल कर पुल पार करना बाइक सवार शक्स को भारी पड़ गया शोशल मीडिया पर कई ऐसे वीडियो मानसून के दोरान वाइरल हो रहे हैं जहां लोग सतर्तन ही बरत्ते और हाथ से का शिकार हो जाते हैं ऐसा ही एक वाक्या बुद्वार को तेलंगाना में सामनी आया जहां एक युवग पानी के तेज भाव के बाबजूर अपनी बाइक के साथ पुल पार करने लगा और उसकी जान पर बनाई तस्वीरों में आप देख सकते हैं कैसे लहरों के बीच एक शक्स फसा हुआ है मामला हिमायत सागर सर्विस रोड बिरिज का है जहां एक युवग अपनी बाइक के साथ ओवरफलो वाले इस पुल को पार करने की कोशिश कर रहा था लेकिन उसने पानी के तेज भाव में संतुलन खो दिया युवग पानी में बुरी तरह फस गया उसकी जान पर बनाई इस बीच साइबराबाद पुलिस ने बचाव अभ्यान चला कर युवग की जान बचाई वीडियो में देखा जा सकता है कि पानी के चबरदस्ट भाव के बीच साइबराबाद पुलिस करमी किस तरह बाइक और चालग दोनों को बचाने में सफल होते हैं तेलंगाना के बाद आपको हैदराबाद की तस्वीरे दिखाते हैं मौन्सून ने यहां ऐसी एंट्री मारी है कि कई लाके पानी-पानी हो गए है हैदराबाद के कई हिससे इन दिनों बारिश और बाड़ की जबरदस्ट चपेट में हैं इसने जन जीवन बुरी तरह प्रभावित किया है जिसने लोगों को मजबूरन धरों में कैद कर दिया है लोगों के सामने इस वक सबसे बड़ा संकत खाने-पीने की चीजों और पीने के पानी का है कई इलाकों में सवकें जीलों में तब्दील हो चुकी है कई अपार्टमेंट के नीचे पानी भर गया है जिस कारण लोगों की गाड़ियों को काफी नुकसान पहुंचा है रिहाईशी इलाकों में खास कर जीलों से सटे इलाकों में पिछले तीन दिनों से भारी बारिश हो रही है, उधर जल जमाव से लोगों को काफी परिशानी कसानना करना पड़ रहा है पिछले बारिश देशाना पिर जड़ को रही है